आदिनाथ भगवान की जय। परम पूज्य आचार्य श्री विद्यानंद जी मुनि महाराज के पावन आशीर्वाद से और परम पूज्य आचार्य श्री सुसागर जी महाराज जी के पावन सानिध्य में पंच कल्याणक प्रतिष्ठा महामहोत्सव का कार्यक्रम सानंद संपन्न हुआ। पत्थर से परमात्मा बनने के लिए जो प्रक्रिया की जाती है वह पंचकल्याणक प्रतिष्ठा है। आत्मा प्रतिष्ठम सकलम प्रतिष्ठा, पहले आत्मा की प्रतिष्ठा अर्थात इंद्र की प्रतिष्ठा की जाती है। इंद्र की प्रतिष्ठा के माध्यम से ही परमात्मा की प्रतिष्ठा की जाती है। नरक से नारायण बनने की प्रक्रिया पंचकल्याणक है। पशु से परमात्मा बनने की प्रक्रिया पंचकल्याणक है। पतित से पावन बनने की प्रक्रिया पंचकल्याणक है और पाषाण से पत्थर से परमात्मा बनने की पंचकल्याणक प्रक्रिया है। इस पंचकल्याणक प्रक्रिया प्रतिष्ठा में हम और आपने सानंद संपन्न किया, जिसमें नमोकार महामंत्र च-, Namokar channel के माध्यम से यह पूरा लाइव कवरेज किया गया, जिसके लिए देश और विदेश में देखा गया। बहुत अच्छा कवरेज किया इन लोगों ने। और नमोकार महामंत्र, Namokar channel जो कि एक अपने आप में ही प्रतिष्ठित है, इसको प्रतिष्ठा और प्राप्त हो। दुनिया के सभी लोग इसको सब्सक्राइब करें, इसको हमें क्या है कि हमें क्या है बढ़ाएं। और जैन धर्म की प्रभावना का हेतु आज नमोकार मंत्र, Namokar channel ने जो प्रतिष्ठा की है वह एक सराहनीय काम है। पंच कल्याणक प्रतिष्ठा बहुत अच्छे सही ढंग से की गई है। 27 जनवरी से लेकर के 2 फरवरी तक राधेपुरी में पंच कल्याणक प्रतिष्ठा होगा, जिसमें नमोकार मंत्र चैनल का हार्दिक अभिनंदन है, हार्दिक शुक्रिया है। और हमें क्या है कि समस्त देखने वालों के लिए, समस्त सुनने वालों के लिए और समस्त समाज के लिए यह बहुत अपूर्व कार्य है।
धर्म प्रेमी बंधुओं, सादर jai jinendra. हम आ, यहाँ पे कुंद कुंद भारती दिल्ली में हमारे को 2 से 7 दिसंबर तक पंचकल्याणक महोत्सव में हमें लातेंद्र इंद्र बनने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। हम ये प्रेरणा हमें आचार्य श्रुत सागर जी महाराज की प्रेरणा से हम यहाँ पे इंद्र बने हैं और हमारे को इस पंचकल्याणक में इंद्र बन के बहुत हर्ष हुआ और हमें बहुत ज़्यादा क्रियाएं देखने को मिली। यहाँ पे प्रतिष्ठाचार्य नरेश जी कासल ने भी बहुत अच्छे से विधि पूर्वक सारी क्रियाएं कराई और हम हम यहाँ पे आके हमने बहुत कुछ सीखा जैन धर्म के बारे में और हमने यहाँ पे हमारे परिवार के द्वारा मानस्तंभ में प्रतिमा जी भी स्थापित की गई। तो हम सबका यहाँ पे सारी कमेटी का आभार व्यक्त करते हैं और हम सबसे यही अनुरोध करते हैं कि जीवन में आपको कभी भी ऐसा मौका मिले तो आप ज़रूर सम्मिलित हों। और यह प्रोग्राम सारा नमोकार चैनल पे लाइव कवरेज के माध्यम से प्रसारित हुआ है और हम नमोकार चैनल को का बहुत बहुत आभार व्यक्त करते हैं जो इतने धर्म के कार्य में वो सारा ही कवरेज कर रहे हैं। और हम आप सबसे यही आग्रह करते हैं कि नमोकार चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने रिश्तेदारों में और दोस्तों में इसके बारे में प्रचार करें। धन्यवाद।
जय जिनेन्द्र।
jai jinendra.
परम पूज्य आचार्य श्री विद्यानंद जी मुनिराज जी की जय। परम पूज्य आचार्य श्री श्रुतसागर जी महाराज जी की जय। आज यहाँ आचार्य श्री विद्यानंद तपोभूमि कुंदकुंद भारती में वे पंचकल्याणक समारोह का आयोजन हुआ, जिसमें आचार्य श्री श्रुत सागर जी महाराज के सानिध्य में व मुनि श्री अनुमान सागर जी महाराज के सानिध्य में श्री पंडित श्री नरेश जी कांसल द्वारा के निर्देशन में भव्य पंचकल्याणक प्रतिष्ठा संपन्न हुई, जिसमें मुझे ईशान इंद्र बनने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। व मेरे माता पिता को भगवान के माता पिता नाभिराय व मरुदेवी बनने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। हम आचार्य श्री के व सभी कार्यकारिणी के बहुत आभारी हैं कि उन्होंने हमारे को इस पात्र के लिए चयन व बहुत कार्यक्रम बहुत ही सुंदर रूप से सुसज्जित व्यवस्था के हिसाब से व अच्छी तरह से कराई गई। बहुत बहुत jai jinendra.
जय जिनेन्द्र। Namokar channel के हम बहुत आभारी हैं उनकी कवरेज के लिए और इस पंचकल्याणक में हम आंतेंद्र इंद्र बने थे। मैं दीपा प्रमोद जैन और श्री प्रमोद जैन की पत्नी ऋषभ विहार से, और इस पंचकल्याणक में जो कि शुद्ध सागर जी के निर्देशन में आचार्य विद्यानंद जी की तपोभूमि में हुए हैं ये भव्य पंचकल्याणक, इसमें हमें पार्टिसिपेट करके इतना आनंद आया है जिसका हम शब्दों में वर्णन ही नहीं कर सकते। जो अनुभूति हम लोगों को हुई है उसका, उस पुण्य का, उस आनंद का अद्भुत हमें आज आ, उसका विश्लेषण नहीं कर सकती शब्दों में। बहुत अच्छी अनुभूति हुई है, बहुत अच्छा लाभ हुआ। महाराज श्री का कुशल निर्देशन और श्री नरेश कंसल जी का कुशल नेतृत्व, उनके मार्गदर्शन में जो ये पंचकल्याण का भव्य रूप से हुए हैं, सौरभ और सचिन के द्वारा किया गया सारा कार्य अद्भुत था। संगीतकार अद्भुत था, कलाकार अद्भुत था, पूरी पुजारी व्यवस्था बहुत अच्छी थी, यहाँ की मैनेजिंग कमेटी बहुत अच्छी थी, सभी चीज़ें बहुत उत्तम सर्वोत्तम थी, सभी प्रबंध बहुत अच्छा था और ऐसा लग रहा था आचार्य विद्यानंद जी हमें ऊपर से स्वर्ग से आशीर्वाद दे रहे हैं। नमोकार मंत्र द्वारा जो ये प्रोग्राम लाइव दिखाया गया है, उस नमोकार मंत्र चैनल के हम बहुत आभारी हैं। हमारे सभी रिश्तेदारों ने, सभी हमारे मित्रगणों ने घर बैठे इसको लाइव देखा और हम, आप सबकी भी अनुमोदना करी और हम सबकी भी अनुमोदना करी। आपके कारण हमारे दूर दराज बैठे हुए रिश्तेदारों ने सबने ये प्रोग्राम लाइव देखा। हम नमोकार चैनल के बहुत बहुत शुक्रगुजार हैं, उन्होंने इतनी अच्छी कवरेज की, खासकर विशेष भाई के बहुत आभारी हैं। धन्यवाद।
jai jinendra सभी को। मैं वर्धमान जैन, सुपुत्र सिद्धार्थ जैन, रितिका जैन, ये मेरी पत्नी आकांक्षा जैन, हम दोनों को इस पंचकल्याणक महोत्सव में यज्ञ नायक और यज्ञ नायिका बनने का सौभाग्य मिला, जिस, जिससे हम बेहद ही खुश हैं और बेहद ही अपने आप को सौभाग्य सौभाग्य के पात्र मानते हैं कि हमें यहाँ पर पंचकल्याणक में यज्ञ नायक और यज्ञ नायिका बनने का, मुख्य पात्र बनने का अवसर मिला। इसमें हमने ये, हाँ, इससे हमें पता चला कि कैसे जिनेंद्र देव कैसे पांच कल्याणक में मोक्ष को प्राप्ति करे गए, कर, करे थे और उसमें जैसे पहले तप कल्याणक, ज्ञान कल्याणक, मोक्ष कल्याणक, ये पांच कल्याणकों के हिसाब से हमने ये समझा कि कैसे जिनेंद्र देव जी अपने मोक्ष की प्राप्ति करते हैं और हमने जैन धर्म के बारे में बहुत कुछ इसमें सीखा।
jai jinendra आप सभी को। मेरा नाम आकांक्षा जैन है, ये मेरे हस्बैंड हैं वर्धमान जैन। हम बाहुबली एंक्लेव से हैं। आ, मेरे ससुर जी का नाम सिद्धार्थ जैन है और सासू माँ का नाम रितिका जैन है। हमको इस पंचकल्याणक में महायज्ञ नायक और महायज्ञ नायिका बनने का अवसर प्राप्त हुआ था। इस पंचकल्याणक में हमने सीखा कि किस तरह से जिनेंद्र देव गर्भ कल्याणक से लेकर मोक्ष की प्राप्ति की ओर मोक्ष कल्याणक तक जाते हैं। सारी क्रियाएं हमने बहुत सूक्ष्मता से देखी हैं और बहुत ज़्यादा सौभाग्य की बात है हमारे लिए कि हम इन पाँच दिनों में यहाँ पर थे और हमने इतनी सारी क्रियाएं की हैं। धन्यवाद।
और हम एक और चीज़ के बहुत धन्यवाद और आभारी है कि हमारे को नमोकार चैनल ने लाइव टेलीकास्ट किया और हम हमारे दूर बैठे हुए लोगों तक अप, हमा, हमारे कार्यक्रम का, की कवरेज पहुंचाई, जिससे हम लोगों के बारे में हम लोगों को सबने देखा और सबको पता चल पाया कि पंचकल्याणक कैसे मनाए जाते हैं, कैसे जिनेंद्र देव मोक्ष मोक्ष को प्राप्ति करे गए थे, कैसे उनका जन्म हुआ था, कैसे उनकी उन्होंने तप किया था, ज्ञान उनको हुआ था। ये सब सब दर्शकों में नमोकार चैनल के थ्रू पहुंचा गया। हम उनके काफ़ी आभारी हैं। Thank you so much.
jai jinendra. मैं मनोज जैन, ऋषभ विहार दिल्ली से। मैं कुंद कुंद भारती के इस प्रांगण से आचार्य श्री विद्यानंद जी की चरण छत्री पर बैठा हुआ आपको बताना चाहता हूँ, आज हम कुंद भारती में हुए पंचकल्याणक के आखिरी पड़ाव पर पहुँच चुके हैं और यहाँ की छटा आपको ऐसा लगता है जैसे हम स्वर्ग में कहीं बैठे हुए हैं। इतना सुंदर दृश्य, चारों तरफ लाइटें लाइटें और इतनी सुंदर चरण छतरी, समोसरण का वो दृश्य। मुझे इस पंचकल्याणक में पात्र बनने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। ये मेरा पुत्र है जो इस पंचकल्याणक में कुबेर, धनपति कुबेर बनने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। मेरी धर्मपत्नी रूबी जैन, ये भी इस पंचकल्याणक में पात्र बनी है। और मैं यहाँ पर इस पंचकल्याणक में पात्र जो यहाँ पे हमें भूमिका मिली थी, इतना सुंदर दृश्य थे वो, मैं अपनी उस छटा को बता नहीं सकता कितने सुंदर दृश्य थे। और इतना खुश हूँ मैं, इतना खुश हूँ मैं, उसकी कल्पना से परे हैं मेरे वो। और आचार्य श्रुत सागर महाराज जी के सानिध्य में ये पंचकल्याणक अपने आखिरी पड़ाव पर पहुँच चुका है। jai jinendra, धन्यवाद।
गुरुवर आचार्य श्री शुद्ध सागर जी महाराज की जय। ये हमारे परिवार के लिए परम सौभाग्य की बात है कि हमारे को कुबेर और धन श्रीमती सौम्या जैन को धनश्री बनने का सौभाग्य प्राप्त हुआ और हमें आज मुख्य श्रोता बनने का भी अवसर मिला। ये इतना पावन संयोग रहा जिसकी हमने कल्पना भी नहीं की थी और हम पंच कल्याणक में हमने पूरा आनंद लिया और हमें तो लगता है कि साक्ष सातिशय पुण्य का बंध हुआ है हमें और हम इस तरह से आगे पंच कल्याणक में ऐसे भाग करते रहें। jai jinendra.
इस कुंद भारती प्रांगण से मैं ऐसा जुड़ गया हूँ, मेरा चक्रवर्ती विवाह भी यहीं पे हुआ था। आज इसी कुंद भारती प्रांगण में मैं पंचकल्याणक महामहोत्सव के अंदर कुबेर बन रहा हूँ। यह मेरा कोई पिछले भव का पुण्य ही रहा होगा जो मुझे इतना जितना महत्वपूर्ण अवसर मिल रहा है कि यहाँ पे मुझे मेरा विवाह संपन्न हुआ, यहाँ मुझे कुबेर बनने का मौका मिला। इन सब अवसरों को पाकर मैं ऐसा तृप्त हो गया हूँ, मैं ऐसा, मेरा ऐसा पुण्य तेज हो गया है कि मैं आपको बता भी नहीं सकता। मैं आशा करता हूँ कि आज आज के पीढ़ी के सभी युवा, सभी लोग, सभी जैन धर्म जैन धर्म को मानने वाले लोग इस ऐसे महामहोत्सवों में सम्मिलित होते रहेंगे और अपना पुण्य बढ़ाएंगे और जैन जैन धर्म की अनुमोदना करेंगे। धन्यवाद। मेरी पत्नी सौम्या जैन इस महामहोत्सव में धनश्री धनश्री बनी है। हम दोनों का पुण्य हमें यहाँ तक ले आया है। आप सबकी जय हो, जैन धर्म की जय हो। धन्यवाद। आपको नमोकार नमोकार चैनल के द्वारा इस पूरे महामहोत्सव का प्रसारण दिखाया जा रहा है लाइव यूट्यूब पर, लाइव लाइव चैनल पर, जिसकी वजह से आप सब लोग घर बैठे बैठे ऐसे महामहोत्सव की अनुमोदना कर पा रहे हैं, अपने दर्शन कर पा रहे हैं, आनंद ले पा रहे हैं, भक्ति कर पा रहे हैं और अपना पुण्य बढ़ा रहे हैं। हम नमोकार मंत्र चैनल का भी बहुत बहुत अनुमोदना करते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं। धन्यवाद।
देवादिदेव ऋषभ देव भगवान की जय।
परम हर्ष का विषय है। आचार्य श्रुत सागर के मंगल आशीर्वाद से इस पंचल कल्याणक में सौ धर्म इंद्र का पात्र, श्री जी के आशीर्वाद, आचार्य श्री के आशीर्वाद और सकल जैन समाज के आशीर्वाद की वजह से मुझे और मेरे परिवार को मिला। दो दिसंबर से लेके सात दिसंबर तक कुंद कुंद भारती तपोवन आचार्य विद्यानंद महाराज ने जहाँ निवास करते थे, वहाँ पे जो पंच कल्याणक प्रतिक्रिया चल रही है, उसमें मुझे सौधर्म इंद्र बनने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। ये मेरे लिए, मेरे परिवार के लिए परम सौभाग्य की बात है। इस सौ पंच कल्याणक में सम्मिलित होकर जो रतनत्रय का लाभ मुझे मिला है वो अस्मरणीय है और मैं श्री जी से यही उम्मीद करता हूँ कि आगे भी इसी तरह की भावना मेरी बनी रहे, जिससे कि मैं इस तरह के मांगलिक कार्य में सदैव लगा रहूँ। आज समोचरण में बैठने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। आचार्य श्री ने मेरे मन की जो शंकाएं थी उन्हें भी दूर किया और मैं इतना हर्षित हूँ, इतना उल्लासित हूँ कि मेरा रोम रोम जो है पुलकित है, जिससे कि मेरे को ऐसी एनर्जी महसूस हो रही है कि हर व्यक्ति को अपने जीवन में एक बार तो कम से कम पंचकल्याणक में पार्टिसिपेट करना चाहिए, जिससे अपने धर्म की, अपने व्यक्तित्व की, अपने संसार की, अपने जैन समाज की हमें अनुभूति होती है और उससे हम ओत प्रोत होते हैं। यही हमारे लिए सौभाग्य की बात है। मैं ज़्यादा ना कुछ कहते हुए हर आदमी से यही उम्मीद करता हूँ कि जिन शासन mahavir भगवान के पद चिन्हों का अनुसरण करें, अहिंसामयी धर्म, जैन धर्म को अपनाएं, अहिंसामयी वातावरण में रहें, यही हम सब लोगों के लिए उत्तम है। ये भी एक परम सुख की बात है कि जो पंचकल्याणक का जितना भी प्रोग्राम है वो नमोकार मंत्र चैनल से डायरेक्ट टेलीकास्ट चल रहा है। हम आप सभी से विनम्र निवेदन करते हैं कि इस चैनल को जल्दी से जल्द सब्सक्राइब कराएं और इनके द्वारा भेजी गई सब बाइट्स को आप देखेंगे तो आप भी अपने मन में, अपने दिल में समाज के प्रति, समाज जैन धर्म के प्रति अपने आप को जो उत्तरदायित्व है हमारा, उसे परिपूर्ण रूप से लाभान्वित करेंगे। jai jinendra, jai jinendra.
मैं संजीव जैन इस पंचकल्याणक के अंदर सहस्त्र सार इंद्र बनने का सौभाग्य प्राप्त हुआ और मुझे इसके अंदर हिस्सा लेकर बहुत अच्छा लगा, बहुत मन में हल्कापन हुआ और
हम शुरू में पहले बहुत ज़्यादा घबरा रहे थे, लेकिन हम जब से बैठे हैं हमारा मन बहुत प्रफुल्लित हो उठा, बहुत अच्छा लगा हमें और मन कर रहा है कि आगे भी कभी पंचकल्याणक हो तो हम उनमें ज़रूर बैठें।
और।
हमें इसके अंदर बैठकर बहुत उत्साह महसूस हो रहा है और रोज़ आनंद आ रहा है पूजा पाठ करने में।
थकान जो है हमें महसूस नहीं हो रही है। सारा दिन हम सुबह से शाम तक यहाँ मंदिर में रहते हैं, फिर भी मन करता है कि और भी प्रोग्राम हो, और भी बैठें, और हमेशा यही मन करता है कि अब आगे पंचकल्याणकों में बैठें। और ये चैनल बहुत बढ़िया है जो कंटिन्यू लाइव दिखा रहा है, बहुत बढ़िया इनकी वो है सर्विस।
और प्रसारण भी अच्छा है और लाइव टेलीकास्ट हो रहा है, आप सब देखें।